हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस, आज बनाऊंगी पालक और pumpkin की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। सो गाइस, ये रेसिपी ना बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत खाने में भी बहुत स्वादिष्ट बनता है। तो गाइस देखिए, फ़िलहाल कुछ कपड़ा था ना, जैसे अलमारी वगैरह, शोकेस वगैरह हर पूरा कपड़े में भरा हुआ है, तो इसलिए कपड़ा रखने का जगह नहीं है। तो बड़े बड़े जो बाल्टी है ना, बड़े बड़े जो डाम है, इसमें ही मैं कपड़ा रख देती हूँ, क्योंकि इसमें अभी फ़िलहाल पानी रखने की ज़रूरत नहीं है, तो इसमें कपड़ा रख देती हूँ जो रेगुलर यूज़ करते हैं ना, तो इसमें दिक्कत नहीं होता और कपड़ा गंदा भी नहीं होता, जैसे धूल मिट्टी भी नहीं लगता, तो इसलिए इसमें ही मैं सोचती हूँ कि इसमें <laughs> कपड़ा रख देती हूँ। तो फ़िलहाल कपड़ा समेट के पोछा लगा रही हूँ और फिर बनाऊँगी आज खाने में थोड़ा सा बहुत ही बंगाल का फेमस एक रेसिपी है। और मेरी मम्मी यहाँ पे चावल चढ़ा रही है, तो आज ना वो जो मछली बनाऊँगी जिसको हम बंगाली लोग कहते हैं, मतलब ये ना बहुत ही टेस्टी वाला मछली होता है और इसको पातुरी कहा जाता है। और ये मछली बनाना जो लेफ़्ट है ना, इसमें बनता है। तो इसका रेसिपी मैंने पहले एक बार आप लोगों के साथ शेयर किया था, तो आज नहीं कर रही हूँ इसका रेसिपी शेयर। तो गाइस, ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, तो मम्मी ने बोला कि आज बना लो, तो मैंने सोचा बना लेती हूँ। और ये देखिए बना रही हूँ ये Palak ki sabji pumpkin के साथ, कद्दू के साथ। और यहाँ पे ना प्याज लहसुन नहीं डाल रही हूँ, डालूँगी यहाँ पे पाँच फोरन और आलू। आलू को तेल में थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी और फिर डालूँगी ना pumpkin मतलब कद्दू, और फिर अच्छी तरीके से फ्राई कर। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ मसाला भी नहीं लगता। और जैसे इस टाइम पे ना पम मतलब ये जो जैसे ये अब सीज़न है ना, मतलब इस टाइम पे ये जो स्पिनच मतलब पालक जो है ना, वो अच्छा नहीं लगता, थोड़ा कड़वा कड़वा लगता है। तो मैंने सोचा कि pumpkin के साथ बनाती हूँ तो थोड़ा अच्छा लगता है ये, और ये खाने में स्वादिष्ट भी है। ऐसे बनाएंगे तो बिना प्याज लहसुन का भी बना सकते हो आप लोग। तो बंगाली खाना तो बहुत टाइप का होता है गाइस। और इसमें सिर्फ नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी और कुछ नहीं, और थोड़ा सा वो हरा मिर्च, तो यही करके मैं बना रही हूँ। और गाइस पता है, जैसे समय का जो कीमत हम लोग ना मतलब एकदम परफेक्ट टाइम में नहीं देते, क्योंकि कभी-कभी हम लोग सोचते हैं कि आज का जो काम है ना आज नहीं करते हैं, कल करते हैं, और ना समय चला जाता है। और सचमुच इंसान के हाथ में ना समय बहुत ही कम है, क्योंकि एक दिन गया तो ज़िंदगी का एक मतलब बहुत बड़ा दिन चला गया। तो सोचते ही जब ऐसे गहरा सोचते ना तो पता नहीं दिमाग भी काम नहीं करता कि इंसान हम लोग एकदम जैसे कठपुतली होता है ना, तो हम लोगों का कुछ, हम लोग बेबस है और हम लोगों को सचमुच समय का मतलब वो रहना चाहिए कि samay rahate हर काम पूरा करना चाहिए। ज़िंदगी जब तक है और ज़िंदगी का सचमुच को किसी का भी भरोसा नहीं है, ज़िंदगी पता नहीं कब तक चलेगी। हर इंसान को samay rahate जो भी काम है करना चाहिए वो मतलब। और कभी-कभी होता है हम लोग नेग्लिजेंसी करते कि ये काम ना बाद में करेंगे और फ़िलहाल गड़बड़ हो जाता है। इसीलिए ना टाइम का काम टाइम में ही करना है होता है। मेरा बेटा कभी-कभी पढ़ाई भी जैसे अभी नहीं मैं रात को करूँगा और फिर रात को जाके उसका मतलब भूल जाते हैं और फिर होमवर्क नहीं होता तो गुस्सा मैम तो करेगा। तो इसीलिए मैं हमेशा उसको सिखाती हूँ कि समय का काम समय में करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि शाम को जब पढ़ाई कर लो होमवर्क भी कर लो, तो यही बात है। सो गाइस ना इसमें मैंने पानी नहीं डाला था, इसमें ना ऐसे ही इससे पानी निकल गया था, इसको ढक दिया था। तो गाइस इसमें ना थोड़ा सा चीनी और जीरा पाउडर मैंने दिया, मतलब ड्राई रोस्ट किया हुआ जीरा। और ये ना जैसे खाना बन जाएगा उसके बाद देते हैं ना, इससे बहुत अच्छा स्मेल आता है। और चीनी ये ना थोड़ा हल्का इसका जो टेस्ट अच्छा लगे, ज़्यादा चीनी नहीं, थोड़ा सा, तो उसके हिसाब से दिया। तो ये ऐसे ही अगर बनाएंगे ना बहुत अच्छा भी लगता है। इस टाइम पे ना ये बहुत एक थोड़ा कड़वा भी होता है ये पालक। तो गाइस यही बात है कि ज़िंदगी का मतलब यही बात है कि टाइम का काम टाइम पे करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ये हर किसी को समझना भी ज़रूरी है। सो गाइस बहुत ही टेस्टी बनता है ये palak ki sabji. अगर आप लोग ऐसे नहीं खाए तो एक बार ऐसे बंगाली टाइप का बना के देखिए। और हम लोग ये चावल के साथ खाते हैं, चावल के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो बहुत ही टेस्टी बनता है। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए और थोड़ा सा प्यार दीजिए। तो ये ना मैंने सोचा कि ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ, तो आप लोगों ने तो शायद पम्पकिन के साथ खाया होगा या नहीं ऐसे पालक। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ, मिलते हैं फिर अगले दिन। Bye bye guys.